नमस्कार दोस्तों, इकोनॉमी का हिसाब किताब लेकर फिर से हाजिर हुआ हूँ आपके सामने। आज मैं सिर्फ चार चीज़ों पर बात करूँगा और जी हाँ, वो कोविड को लेकर है। कोविड का असर हमारे इकोनॉमी पर ये फिर से महत्वपूर्ण हो गया है, क्योंकि जब लग रहा था फिर से इकोनॉमी पटरी पर वापस जा रही है, आप देख रहे हैं किस तरीके से कोविड वापस आ गया है। बड़े शहरों में या तो लॉकडाउन लग गया है या वीकेंड लॉकडाउन लग गया है, और इससे क्या हो रहा है, लोगों की नौकरियाँ जा रही है, काम खत्म हो रहा है, बंद हो रहा है, रेस्टोरेंट वगैरह बंद हो रहा है, दुकानें बंद हो रही है। तो इसे फिर से वही चीज़ पर हम वापस आ गए जहाँ हमने शुरू किया था। तो चार चीज़ों पर आज ध्यान दूँगा मैं। सबसे पहला तो यह है अमीर गरीब में फासला। किस तरीके से अमीर गरीब में फासला बढ़ा है कोविड में 2020 में, मैं लगातार कहता रहा हूं और अब नए आंकड़े सामने आ रहे हैं जिससे ये और भी साफ हो रहा है। साथ में दूसरा एक और चीज हो रहा है और वो है किस तरीके से रोजगार की जो गाड़ी है वो उल्टी तरफ जा रही है, बिल्कुल उल्टी तरफ बह रही है रोजगार की जो गंगा है, वो है हमारा नंबर टू। नंबर थ्री क्या है? नंबर थ्री है मिडिल क्लास। मिडिल क्लास पर किस तरीके से एक वार हुआ है कोविड नाइनटीन में, किस तरीके से इतने सालों बाद, लगभग तीस सालों में पहली बार ऐसा हुआ है कि मिडिल क्लास की एक तरीके से आप कह सकते हैं, बुरा मत मानेगा, वाट लग गई है। बिल्कुल मैं मुंबईया भाषा में कह रहा हूं, वही हुआ है मिडिल क्लास का इस वक्त। और आखिरी बात यह है, जो पढ़े लिखे लोग हैं उनका पढ़ने लिखने का और कोई मतलब नहीं रहा, क्योंकि कोविड के बीच में एक और चीज साफ हुआ है कि पढ़े लिखे लोगों का काम सबसे ज्यादा गया है। और ये जिस तरीके से कोविड वापस आया है, लगता है ये जो बुरा हुआ है वो अब बदतर होने की आशंका दिख रही है, और इसी का हिसाब लगाएँगे आज के इस एपिसोड में। तो दोस्तों, कोविड किसी को नहीं छोड़ता। ये जो वायरस है वो चाहे वो आप करोड़पति हो या चाहे आपके पास एक पैसा नहीं हो, आपका असर उतना ही बुरा हो सकता है। हाँ, जो अमीर है उसको अस्पताल का बेड मिल सकता है, लेकिन हम जानते हैं कि अस्पताल पहुंच के भी बहुत लोग दम तोड़ रहे हैं। तो कोविड अमीर गरीब नहीं देखता है, लेकिन कोविड का जो इकोनॉमी पर असर है, जो आर्थिक असर है, वो साफ है। अमीरों को और भी अमीर करता है और गरीबों को और भी गरीब। एक रिपोर्ट निकला है, हुरुन रिपोर्ट बोल के, हर साल निकलता है। इसमें क्या होता है कि चीन और भारत में जो अमीर लोग हैं, जो करोड़पति लोग हैं, जो सुपर रिच है, उनका एक ब्यौरा दिया जाता है, लिस्ट निकलता है उसमें। और इसमें एक चीज सामने हमारे आ रहा है कि इस साल हमारे देश में जब आप जानते हैं कि हमारे देश की आय, कुल आय जिसको हम जीडीपी कहते हैं, वो लगातार गिरा है, दस प्रतिशत गिरा है। हमारे देश में डॉलर बिलियनर डॉलर बिलियनर पचपन और डॉलर बिलियनर बन गए हैं, यानी कि 45 प्रतिशत हमारे देश में डॉलर बिलियनर का नंबर बढ़ गया है। डॉलर बिलियनर मतलब क्या होता है? जिनके पास एक बिलियन डॉलर की संपत्ति कम से कम हो। आप जानते कितना होता है? मतलब साढ़े सात हजार करोड़ रुपए, साढ़े सात हजार करोड़ रुपए की संपत्ति कम से कम इन लोगों के पास होता है, तो वो डॉलर बिलियनर होता है। मेरा नंबर नाम नहीं आया इस लिस्ट में, मैं चार पांच रुपए से पीछे रह गया, लेकिन खैर अगर आप एक ऑक्सफैम का रिपोर्ट देखिए, हमारे देश में जो बिलियनर है, सबसे सौ बड़े बिलियनर्स, जो सबसे अमीर सौ लोग हैं, इनकी जितनी कोविड के टाइम 2020 में संपत्ति बढ़ी है, वो अगर उनसे लेकर हमारे देश के 10 प्रतिशत जो सबसे गरीब लोग हैं, लगभग कितने होंगे, लगभग तेरह करोड़ बीस अस्सी लाख के आसपास, तेरह करोड़ अस्सी लाख के आसपास जो सबसे गरीब लोग हैं उनमें बांट दिया जाए तो आपको पता है कितना मिलेगा उनको? हर एक आदमी को चौरानवे हजार रुपए का चेक ऑक्सफैम कहता है मिलेगा। अगर सौ लोगों से पैसा जिनकी उतनी बढ़त हुई है, बाकी नहीं, इस साल जितनी उनकी संपत्ति बढ़ती वो लेकर ए तेरह करोड़ अस्सी लाख लोगों, सबसे गरीब जो दस प्रतिशत लोग हैं उनमें बांट दिया जाए तो उनको मिलेगा लगभग एक लाख रुपए। चलिए पंद्रह लाख नहीं, लेकिन <laughs> एक लाख जरूर मिल सकता था। खैर ये तो हुआ हुरुन रिपोर्ट और ऑक्सफैम की बात कर रहा हूं मैं। और जैसे मैं कह रहा था कि इसी बीच गरीब और भी गरीब हो गए हैं। और इसमें अभी-अभी एक लेख लिखा है विवेक कौल जी, आर्थिक विषयों के विशेषज्ञ हैं और साथ में वो विशेषज्ञ हैं हिंदी फिल्म की और जासूसी किताबों की। खैर उन्होंने एक लेख लिखा है अभी कुछ दिन पहले, वो आप ज़रूर पढ़िएगा, ढूंढ कर पढ़ लीजिए वो लेख, क्योंकि उसमें बहुत कुछ है। उसमें उन्होंने बताया है कि हमारे देश में जो लोग गरीबी रेखा के ऊपर थे, गरीबी रेखा के ऊपर थे मतलब गरीब थे लेकिन गरीबी रेखा के नीचे नहीं थे, ऐसे लोग साढ़े सात करोड़ और लोग गरीबी रेखा के नीचे चले गए। साढ़े सात करोड़ और लोग, एक तरफ पचपन लोग डॉलर बिलियनर हो गए हैं, साढ़े सात करोड़ और लोग गरीबी रेखा के नीचे चले गए हैं। और मैं अगर बाकी डेटा भी देखूं, जैसे जैसे कि मैं हर वीडियो में आपको CMI, centre for monitoring Indian economy का डेटा लेकर, आंकड़ा लेकर आपको बताता हूं। हर महीने हर हफ्ते सीएमआई डेटा एक सर्वे करती है जिससे वो पता करती है कि कितने लोगों के पास रोजगार है। तो अगर मैं मार्च 2020 का डेटा देख लूं तो और उसके साथ तुलना कर लूं मार्च 2021 का, तो हमारे देश में कुल जितने लोगों के पास रोजगार है वो बढ़ा है, आधा परसेंट बढ़ गया है, कम नहीं हुआ है। लेकिन जो लोग या तो अनपढ़ हैं या पांचवी तक पढ़े हैं, प्राइमरी स्कूल तक पढ़े हैं, ऐसे लोगों का रोजगार 35 प्रतिशत से ज्यादा घट गया है। 35 प्रतिशत ऐसे लोगों का रोजगार घट गया है। और आप जानते हैं कि अनपढ़ और कम पढ़े लिखे लोग कौन होते हैं? गरीब लोग होते हैं। इसका मतलब साफ है कि जो गरीब लोग हैं उनके हाथ से नौकरियां चली गई है, रोजगार उनका चला गया है। और इसी से जुड़ा हुआ है हमारा number two point. Number two point है कि किस तरीके से रोजगार की गंगा उल्टी बह रही है। क्योंकि किसी भी देश में जहां पर भी विकास हुआ है, आधुनिक देश में विकास हुआ है, वहां पे क्या हुआ है कि लोग गांव से निकलकर फैक्ट्री, ऑफिस, कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करने गए हैं। गांव में जो खेती है वो छोड़कर वो शहरों की तरफ गए हैं। पिछले दो साल से ये हमारे देश में उल्टा बह रहा है, 2019 से लगातार। उससे पहले खेती से लोग निकलकर शहरों में जा रहे थे, खेती में रोजगार के अवसर कम थे, लोग बढ़ गए थे, खेत बटकर छोटे-छोटे हो गए थे, वहां से निकलकर वो जा रहे थे शहरों में। अच्छा काम कहीं पे नहीं था। कंस्ट्रक्शन में आप देखते हैं किस तरीके का लोग काम करते हैं, डेली दिहाड़ी मजदूरी का काम अच्छा खास नहीं है, लेकिन फिर भी वहां से पैसा जो आता था वो लेकर वो गांव भेजते थे। पिछले दो साल से ये उल्टा हो रहा है और कोविड में तो और भी ज्यादा हुआ है। आप देखिए कि कोविड के बीच क्या हुआ है कि खेती में काम करने वाले जो लोग हैं वो कोविड के बीच तीन प्रतिशत बढ़ गए हैं। मार्च 2020 से मार्च 2021 तक तीन प्रतिशत बढ़ गए हैं। और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं आपको कि इनमें से दो तिहाई लोग ऐसे होंगे जिनकी खेत में जरूरत नहीं है। मैं आपको उदाहरण देता हूं, आप सोच लीजिए कि एक गरीब घर में, किसान के घर में तीन बेटे हैं, दो खेत में काम करते हैं और उनके श्रम से खेती अच्छी तरह से हो जाता है। वो वहां से निकलकर एक भाई, तीसरा भाई चला जाता है शहर में कहीं पे काम ढूंढने, और वो काम हो सकता है कहीं पे दिहाड़ी मजदूरी करता है, कहीं पे आ, हो सकता है किसी गारमेंट शॉप में जाके टेलरिंग सीख रहा है, कहीं पे वो प्लम्बर का काम कर रहा है, ऐसे काम ले लेते हैं और वो जो पैसा होता है वो गांव भेजते हैं। खैर, कोविड के बीच में क्या हुआ है, ऐसे काम गायब हो गए, नौकरियां नहीं है, तो क्या हुआ है, ये लोग वापस गांव चले गए। अब तीसरा भाई भी जरूरत नहीं है उसकी, लेकिन खेत में कहाँ हाथ बटा रहा है। सर्वे करने वाले जब आते हैं, जैसे सीएमआई का भी है, आ, सर्वे करने वाले जब आते हैं और उनसे पूछते हैं भैया आप क्या काम करते हो, और वो बोलते हैं मैं तो खेती करता हूँ जी, है ना। तो उस कॉलम में चला जाता है कि खेती करने वाला ये आदमी है और किसानों की तादाद बढ़ जाती है। खैर, अगर मैंने आपको बताया तीन ऐसे लोग हैं, उनमें से दो की जरूरत नहीं है, आय परिवार का नहीं बढ़ा, यानी इसको छिपी हुई बेरोजगारी, डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। तो अगर तीन प्रतिशत खेती में लोगों का काम बढ़ा है, आप आराम से सोच लीजिए कि उनमें से दो तिहाई यानी दो प्रतिशत ऐसे हैं जो बेरो, असल में बेरोजगार हैं, उनकी आय नहीं बढ़ रही। जहां खेती में रो, रोजगार बढ़ा है, मतलब लोग ज्यादा हुए हैं, उसी तरह बिल्कुल उल्टे तरफ है मिडिल क्लास वाले काम, मिडिल और उच्च मध्य वर्ग जिसको हम कहते हैं, अपर मिडिल क्लास वाले काम। वो क्या हुआ, एक बिजनेस है ना, बड़ा बिजनेस नहीं, बिजनेस करने वाले और जो वेतन जिनको मिलता है, सैलरीड जॉब। सैलरीड जॉब ऐसा होता है जो सब चाहते हैं क्योंकि वो सबसे सिक्योर नौकरी होती है, नौकरी वेतन वाली नौकरी। इनकी अगर हम जोड़ें तो वेतन वाली बिजनेस करने वाले लोगों का आठ प्रतिशत कम हो गया है करने वाले लोग, और वेतन वाले लोग साढ़े आठ प्रतिशत कम हो गए एक साल में। ठीक है, अगर हम इनको जोड़ें तो एक तरफ हम देखेंगे इनकी तादाद कम हो गई है, उतना ही, लगभग उतना ही, थोड़ा कम बढ़ गया है ऐसे लोगों का जो छोटा व्यापार करते हैं, कहीं पे छोटा सा एक दुकान खोल लिया है, कहीं पे चाय का दुकान खोल लिया है, और जो दिहाड़ी मजदूर है, दिहाड़ी मजदूर और छोटा व्यापार, ऐसे लोगों की तादाद बिल्कुल उतना ही बढ़ गया है। और इससे क्या हमें पता चलता है कि मिडिल क्लास वाली जो नौकरियां और काम थी वो कम हो गए हैं और ये लोग छोटे व्यापार और दिहाड़ी मजदूर के तरफ चले गए हैं, यानी कि मिडिल क्लास वाले फिसल गए हैं। और यहाँ पर भी विवेक कौल जी का आंकड़ा मैं आपके सामने लाता हूं। उन्होंने प्यू रिसर्च सेंटर का एक शोध से सामने वो लेकर आए हैं और उनका कहना है कि तीन करोड़ बीस लाख लोग लगभग मिडिल क्लास से हमारे देश में 2020 में फिसल कर निम्न वर्ग में चले गए हैं, गरीब क्लास में चले गए हैं, यानी कि मिडिल क्लास को बहुत बड़ा चोट। और मिडिल क्लास की बात कर रहा हूं तो चौथे पॉइंट पे आता हूं। जैसे मैंने आपको बताया कि जो अनपढ़ या कम पढ़े लिखे लोग हैं, 35 प्रतिशत उनकी नौकरी चली गई है, उनका रोजगार कम हो गया है। बिल्कुल उल्टी तरफ जो मिडिल क्लास वाले होते हैं, क्या होता है, कॉलेज भेजते हैं बच्चों को या उससे भी ज्यादा पढ़ाते हैं, इन लोगों का क्या हुआ है, 18 प्रतिशत इनका काम कम हो गया है। जो सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग हैं 2000 मार्च 2020 से मार्च 2021 तक 18 प्रतिशत नौकरियां और रोजगार के अवसर कम हो गए, यानी पढ़े लिखे होने का कोई मतलब ही नहीं रहा। तो चार चीजों को का सार अगर मैं निकालूं तो कोविड का असर क्या हुआ है हमारी इकोनॉमी में एक साल में। सबसे जो अमीर हैं, सेठ लोग हैं, करोड़पति हैं, वो और भी अमीर हो गए हैं। मिडिल क्लास में से एक तबका फिसल कर निम्न वर्ग में गरीब क्लास में चला गया और जो सबसे गरीब है वो और भी गरीब हो गए हैं। ये तो आपका हाल है, कोविड वापस आ रहा है, लगता है ये हाल और भी बुरा हो सकता है।